Hello friends, data structure सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Kruskal's एल्गोरिथम। क्रुस्कल एल्गोरिथम का ये जो लेक्चर है, इसके पहले आपने लेक्चर नंबर 57 देखा होगा मिनिमम स्पैनिंग ट्री के बारे में। आज हम देख रहे हैं चैप्टर नंबर 58, जिसमें हम मिनिमम स्पैनिंग ट्री की पहली एल्गोरिथम देख रहे हैं क्रुस्कल। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मिनिमल स्पैनिंग ट्री क्या होता है ये हम पिछले लेक्चर में समझ चुके हैं, अगर नहीं मालूम है तो आप एक बार उसको ज़रूर देख लें। इसके लिए दो फेमस एल्गोरिथम हैं, Kruskal's Algorithm और प्रिम्स एल्गोरिथम। मैं शॉर्ट में एक बार बता देता हूँ कि मिनिमल स्पैनिंग ट्री में हम क्या चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमें एक ग्राफ गिवन है, वेटेड ग्राफ है, उसमें हमें एजेस की कॉस्ट मालूम है, हमें सारे नोड्स को विजिट करना है। तो वैसे तो ग्राफ में कई सारी साइकिल बन रही हैं, एक नोड से दूसरे नोड तक पहुंचने के कई सारे वेज हो सकते हैं, लेकिन हमको इस ग्राफ में सारे नोड्स को आपस में कनेक्ट करना है। शर्त यह है कि जो एजेस हम यूज़ करेंगे नोड्स को कनेक्ट करने के लिए, उनकी टोटल कॉस्ट मिनिमम होनी चाहिए। और ऑब्वियस सी बात है, टोटल कॉस्ट मिनिमम रखना चाहते हैं तो वो एक ट्री ही बनेगा, यानी जिसमें साइकिल नहीं होगी वही बनेगा। इससे ज़्यादा स्पैनिंग ट्री क्या होता है ये आप पिछले वीडियो में देख लीजिए। फिलहाल Kruskal's एल्गोरिथम हमको देखनी है। क्रुस्कल एल्गोरिथम में क्या होता है, हम लोग इनिशियली ये मानते हैं कि जितने नोड्स ग्राफ में हैं वो अपने आप में अलग-अलग, हर एक नोड एक ट्री है, यानी एक ट्री जिसमें एक ही नोड है। तो ऐसे बहुत सारे ट्रीज हैं। तो ग्राफ जिसके अंदर मान लीजिए 10 नोड्स हैं, तो ये 10 ट्री हैं, यानी हमने शुरुआत में ये मान लिया कि कोई भी एज नहीं है। तो हम क्या करते हैं, एक एक करके एज को कंसिडर करेंगे, पर सबसे पहले हम वो एज कंसिडर करेंगे जिसकी कॉस्ट सबसे कम होगी और दो नोड्स को कनेक्ट कर देंगे। लेकिन हम जब दो नोड्स को कनेक्ट करेंगे तो उससे दो ट्री जुड़कर एक सिंगल ट्री बन जाएगा। तो इनिशियली ये एक फॉरेस्ट था बहुत सारे ट्रीज का, और जैसे जैसे हम दो ट्रीज को जोड़ते जाएंगे फाइनली हमको एक सिंगल ट्री मिल जाएगा। पर इस ट्री को बनाने के लिए हमने सबसे पहले सबसे कम कॉस्ट वाली एज को चुना है। अब इस प्रक्रिया को कैसे करते हैं उसके लिए बीच में हमें तीन प्रोसीजर्स की ज़रूरत पड़ेगी। हम ये मान के चल रहे हैं कि ये प्री डिफाइंड प्रोसीजर्स हैं या हमारी इस एल्गोरिथम को बनाने से पहले हम बना चुके हैं। मेक सेट, हम जानते हैं ट्री को रिप्रेजेंट करने के लिए हम सेट बनाते हैं। तो मेक सेट, और उसमें हमने पास किया नोड। तो ये प्रोसीजर क्या करेगा, एक सेट क्रिएट कर देगा। आगे अभी एल्गोरिथम में इसका क्या मतलब है वो मैं फिर समझाऊंगा। फाइंड सेट, एक सेट एक ट्री को रिप्रेजेंट करता है। फाइंड सेट का मतलब ये हुआ कि फाइंड सेट फंक्शन में जो नोड आपने पास किया है, ये फंक्शन रिटर्न करेगा एक रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू जिससे पता चले कि कौन सा ट्री है, कौन सा सेट है जिसमें ये नोड पाया जाता है। तो ये नोड जिस ट्री का हिस्सा है, जिस सेट का हिस्सा है, उस सेट को रिप्रेजेंट करने वाला एलिमेंट रिटर्न करेगा फाइंड सेट। यूनियन दो अलग-अलग नोड्स को जो कि अलग-अलग सेट में थे मिलाकर, यानी उनके बीच में एज को बनाकर एक सिंगल ट्री बना देगा, यानी दो सेट को मिला के एक सिंगल सेट बना देगा। ये यूनियन का काम है। आइए अब एल्गोरिथम स्टार्ट करते हैं। ये रही एल्गोरिथम। अभी आप पहले एक डायग्राम और देख लीजिए। ये एग्जाम्पल डायग्राम है, मैं इसको लेकर चलने वाला हूं और हम एल्गोरिथम को ट्रेस करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि इस ग्राफ में कुछ नोड्स हैं V1 से लेकर V6 तक। इसके अलावा यहाँ पे कुछ एजेस हैं E1 से लेकर E9 तक, और सभी की कुछ कॉस्ट है। अब हमें इस ग्राफ में से स्पैनिंग ट्री निकालना है। तो इसका प्रोसीजर Kruskal's एल्गोरिथम के हिसाब से क्या होगा? सबसे पहले हम एक सेट बनाएंगे जिसमें शुरुआत में कुछ भी नहीं रखा होगा, यानी नल रखा होगा। तो एक सेट मैं यहाँ बनाने जा रहा हूँ, दैट इज ए। तो यहाँ लिख लेता हूँ, ओके, दिस इज ए। ठीक है, ये सेट बनाया और इस सेट के अंदर इनिशियली कुछ भी नहीं है, नल है, खाली है। ठीक है, फिर हम एक लूप चलाते हैं और लूप में सिर्फ एक लाइन चलेगी, दैट इज मेक सेट। तो जितने नोड्स हैं इस ग्राफ के अंदर, हर एक नोड के लिए एक एक सेट बना दो। जैसा कि हमने तय किया था कि शुरुआत में जितने ग्राफ के अंदर नोड्स हैं हम मान लेंगे हर एक नोड एक ट्री है, अलग-अलग ट्री है, यानी हम शुरुआत में ही मान के चलेंगे कोई भी एज उन्हें कनेक्ट नहीं कर रही है, तो वो अलग-अलग नोड्स हो जाएंगे, अलग-अलग ट्री हो जाएंगे, अलग-अलग सेट हो जाएंगे। तो अब इन सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, पहले तो मैं यहाँ एक पार्टीशन बना लेता हूँ। ठीक है, अब एक सेट है लेट से S1, एक सेट है S2। कितने नोड्स हैं? नोड्स हैं 6, इसलिए सेट भी बनेंगे 6।
S six. अब इस सेट के अंदर क्या है? इस सेट के अंदर है we one, ठीक है। इस सेट के अंदर क्या है? We to. इस सेट के अंदर क्या है? We three, यहाँ पर we four. हर एक सेट में एक एक नोड है, इसलिए कुल मिला के छह सेट बन गए, सॉरी सिक्स। हाँ। तो इस तरीके से सारे नोड्स बन गए। तो ये हमारा स्टेप नंबर थ्री तक हो गया। अब स्टेप नंबर फोर, सॉर्ट करो एजेस को। एज ग्राफ में एजेस का जो सेट है वो कैपिटल ई से डिनोट हो रहा है, into non decreasing order by weight, मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर, इक्वल वैल्यू भी हो सकती है, इसलिए नॉन डिक्रीजिंग लिखा हुआ है। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम लोग अरेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो ई सेट है इसको अरेंज कर रहा हूं मैं। सबसे पहले वन कॉस्ट वाला कोई है, यस, कौन सा है? ई थ्री और ई नाइन। टू कॉस्ट वाला कोई है, टू कॉस्ट वाला है ई फोर, देखिए E four, E four, E four के बाद ई सिक्स भी टू कॉस्ट वाला है। देन थ्री कॉस्ट वाला कोई है, यस, ई वन है। और कोई है, ई सेवन है, ओके। अच्छा, फोर कॉस्ट वाला कोई है, यस, ई टू है। फोर कॉस्ट वाला कोई और है, नहीं है। अच्छा, फाइव कॉस्ट वाला कोई है, ई एट। अच्छा, फाइव कॉस्ट वाला कोई और है, नहीं है। फिर सिक्स कॉस्ट वाला कोई है, यस, ई फाइव। देखिए सारे हो गए, एक बार काउंट कर लीजिए, गलती ना हो। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यस, ई नाइन तक है, नाइन एजेस थी, तो ये हमने सॉर्ट कर दिया है एजेस की कॉस्ट के हिसाब से। तो स्टेप नंबर फोर हो गई। अब स्टेप नंबर फाइव को देखिए, एक लूप चला रहे हैं। For each edge UV belongs to set E, E set के अंदर हमने एजेस को सॉर्ट कर लिया है, उसमें से एक एक एज हम बारी बारी से निकालेंगे शुरुआत से, यानी सबसे छोटी जो कॉस्ट की एज है उसको पहले निकालेंगे। और स्टेप नंबर सिक्स को हम करेंगे रिपीट। स्टेप नंबर सिक्स में क्या होगा, तो हम सबसे पहले एक एज निकालते हैं। कौन सी एज निकाली? ई थ्री इसमें से निकाल रहा हूं, ठीक है।
ओके, तो मैंने E3 को यहाँ से निकाल लिया। अब E3 को निकाल लिया तो क्या करूँ मैं, फाइंड करो। अच्छा E3 बनी किससे? E3 आप जरा डायग्राम में देखिए E3 कहाँ है, ये रहा। तो V1 और V4 को कनेक्ट कर रही है, तो V1 हो गया हमारे लिए U और V4 हो गया V। तो फाइंड सेट U और फाइंड सेट V, मतलब पता करो कि ये जो V1 है ये किस सेट में है और पता करो कि ये V4 किस सेट में है। तो हमें पता चलेगा कि दोनों ही, मतलब V1 और V4 दोनों ही अलग अलग सेट में है। V1 है S1 set में और V4 है S4 set में। और हम यही चाहते थे कि वो अलग अलग सेट में हों, क्योंकि अगर अलग अलग सेट में हैं तो दोनों के जो रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स निकलेंगे वो बराबर नहीं होंगे। तो यदि दोनों अलग अलग सेट में हैं तो क्या करना है, ए जो हम एक सेट बना रहे थे एजेस का, उसके अंदर हमें इस एज को जोड़ देना है, यानी E3 को कहाँ रख देना है, ए सेट के अंदर। ये देखिए E3 को मैंने रख दिया इसमें, ठीक है। और यूनियन कर देना है V1 और V4 का, मतलब V1 V4 को एक ही सेट में रखना है। मतलब मैंने इस V1 से V4 वाली एज को कंसिडर कर लिया है, गॉट it, ये एज कंसिडर हो गई है। और V1 V4 जो थे, अब V4 कोई सेट नहीं रह गया, V4 भी कहाँ आ जाएगा, V1 में आ जाएगा, ठीक है। अब इसी प्रकार से इस लूप को चलाएँ और वापस से चेक करें कि एज जो सबसे कम कॉस्ट की है उसको निकाला जाए और फिर से सिक्स नंबर की स्टेप चलाई जाए। तो देखिए अब सबसे कम कॉस्ट की E9 है, E9 को मैंने निकाला। आप ध्यान से देखिए डायग्राम में E9 कहाँ पर है, ये रहा, V5 और V6 को जोड़ रहा है। तो V5 और V6 अलग अलग सेट में होने चाहिए, तो यस हैं। तो मैं क्या करूँगा, मैं E9 को भी इस A में जोड़ दूँगा, तो E9 इसमें जुड़ गया और E9 को भी यहाँ पर कंसिडर कर लेंगे, ठीक है ना, ये कंसिडर कर लिया। और ये जिनको जोड़ रहा है V5 V6, ये सेट खत्म हो जाएगा, V6 भी इसी में शामिल हो जाएगा। अब अगली एज को इसी तरीके से निकालेंगे, that is E4। E4 देखिए ये रहा V2 V3 को ज्वाइन करने वाला, V2 V3 अलग अलग सेट में है ना, हाँ। तो हम क्या करेंगे, E4 को यहाँ पे जोड़ देंगे, E4 को कंसिडर कर लिया, ठीक है, और E4 को ज्वाइन करने वाले मतलब V2 और V3 को, क्योंकि वो अलग अलग साइड में है तो उसको सिंगल साइड में ले आएँगे।
तो we three भी इसमें आ गया। अगली एज निकलेगी E six. E six, E six कहाँ है? ई सिक्स है ये, वी फाइव और वी थ्री को जोड़ रही है। क्या वी फाइव वी थ्री अलग अलग सेट में है? तो वी फाइव, वी फाइव ये सेट में एस फाइव में है और वी थ्री कहाँ है? एस टू में, तो ये अलग अलग सेट में है। तो ई सिक्स को भी हम कंसिडर कर रहे हैं। ई सिक्स को भी हमने ए में जोड़ दिया है और वी थ्री वी फाइव है ना, तो वी फाइव वाला सेट हटा दीजिए और वी इसी में मर्ज कर दीजिए जिसमें वी थ्री है, यानी इसमें वी फाइव भी आ जाएगा और वी सिक्स भी आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि वी एस फाइव सेट में क्या थे, वी फाइव और वी सिक्स दोनों थे। ओके, अब अगली एज निकालते हैं ई वन। ई वन किसको कनेक्ट करेगी? वी वन और वी टू को। पर क्या वी वन वी टू अलग अलग सेट में है? यस, वी वन और वी टू अलग अलग सेट में है, इसीलिए ये कंसिडर हो जाएगा। तो ये ई वन को भी कंसिडर कर लिया और यहाँ पर ये ज्वाइन हो गए। ठीक है, और यहाँ से ये दोनों सेट मिलकर एक सिंगल सेट हो जाएगा। यानी ये मैं हटा देता हूँ, ये सब कुछ किसके अंदर है? ये सब कुछ एस वन सेट में आ गया। अब आप देखें तो एस वन सेट के अंदर वी वन भी है, वी टू भी है, V three, V four, V five, V six सारे आ चुके हैं। अब एक ही सेट बन चुका है हमारा। तो अब जब मैं अगली एज निकालूंगा तो ज़रूर, लेकिन क्योंकि इसको ज्वाइन करने वाले दोनों नोड्स, अब ई सेवन को देखिए कहाँ E seven, E seven V three और वी सिक्स को ज्वाइन कर रहा है, V three V six same set में है, और ऐसा तो हो गई क्योंकि अब सेट एक ही बना बचा हुआ है, तो सेम सेट में है तो वो इफ कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और ये यूनियन वगैरह नहीं होगा, ए सेट में नहीं जुड़ेगी। इसका मतलब ए सेट में जितना आ चुका है बस आ चुका है, तो एक एक एज इस तरीके से निकलती जाएगी पर उसका कुछ भी होगा नहीं, और जब सारी एजेस खत्म हो जाएंगी तो ये लूप एंड हो जाएगा। अब आप देखिए ये जो रेड लाइन से मैंने कनेक्ट किया हुआ है नोड्स को, ये है मिनिमल स्पैनिंग ट्री, और आप देख सकते हैं कि इनकी कॉस्ट मिनिमम थी। तो यहाँ पर जो ए सेट आपका बना उसमें E three, E nine, E four, E six, E one, ये बस यही एजेस हमने कंसिडर की हुई हैं। आप देख सकते हैं इसमें कोई साइकिल नहीं बनती, इसलिए इसको ट्री बोलते हैं। आई थिंक आपको ये एल्गोरिथम समझ में आई होगी, और यदि आपको ये एल्गोरिथम समझ में आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आपको यदि इस तरह के और videos देखने में इंटरेस्ट है तो आप इस चैनल को भी SUBSCRIBE करिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको मिले। इसके अलावा मेरे और भी चैनल्स हैं, हो सकता है कि आप कोई एक पर्टिकुलर चैनल ही देख रहे हो, बाकी चैनल्स की जानकारी ना हो। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरी एक वेबसाइट है www.mysirji.com और यूट्यूब में जितने videos हैं उनके लिंक मैंने इस साइट पे प्रोवाइड किए हुए हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस साइट पे जाइए। इस साइट पे आपको C, C plus plus, Java, P H P, MySQL, data structure, D B M S, इनके सबके वीडियो कोर्सेज मिलेंगे। साथ ही कैंपस प्रिपरेशन से रिलेटेड videos भी होंगे, प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज से रिलेटेड ढेर सारे videos हैं और ये सारे के सारे videos हिंदी में हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। और इस साइट पे तो हर दिन एक नया वीडियो अपलोड होता है। इसके अलावा इस साइट में और भी यूज़फुल कंटेंट अभी जुड़ रहा है, तो मैं चाहूँगा कि आप इस साइट को एक बार विजिट करें और विजिट करते रहें। और अगर आपको लगे कि ये वर्थ है, बहुत काम का है, तो समझ लीजिए कि बहुत सारे लोग हैं जिनके ये बहुत काम का हो सकता है। तो जैसे मैं आपको ये फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ, वैसे ही आप भी इसे आगे बढ़ाइए, अपने फेसबुक वॉल पे इसको Share करिए। इस लिंक को कॉपी कर सकते हैं, मेरी साइट का लिंक या वीडियो का लिंक। Thank you.